स्रीलमका, 22 मिलियन की आवादी का एक आईलेंड कंट्री है जो की अपने वर्रिस्ट, एकनॉमिक और पॉलिटिकल क्रैसिस से दूज रहे और सरकारी मिनिस्टर सामुई की रूप से अपने पदो से इस्तीफा दे रहे हैं और इन सभी अनिस्टेबिलिटी का one of the main reason है बिजेसी मुद्रा में भारी कमी इसी कारण से राजपक्सा गवर्रमेंट कोई भी एसेंसेयल चीज़ें including fuel इंपोर्ट करने में असक्षम है क्योंकि सरकार के पास payment करने के लिए डॉलर सी नहीं है और इसी कारण से दिन में 10 घंटे तक बिजली में कटाओती की जाती है और पहले से ही आम स्री लंकन shortage और भारी inflation से दूज रहे हैं बट स्री लंका की ऐसी हालत हुई कैसे इसी topic को discuss करेंगे पर उससे पहले Hi guys मैं हुआ Amit और आप देख रहे हैं Bro Like You स्री लंका भी भारत की तरह British Empire का पार्ट था और 1948 में इसे आजादी मिलती है लेकिन आजादी के समय स्री लंका की economic situation बहुत ही अच्छी थी in comparison to India 1948 में स्री लंका की life expectancy rate 54 years थी on the other hand इंडिया की bus 32 years infant mortality rate 82 per thousand child थी 1950s में on the other hand इंडिया में 182 per thousand child थी और 1980s में सब कुछ change हो गया कारण था स्री लंकान civil war इस civil war ने स्री लंका की economic में गहरा impact डाला और यहां से ही स्री लंका की economic का heavy downfall सुरू हो जाता है experts का कहना है कि इस economic crisis को इस position तक पहुँचने में कई साल लगे है जो कि थोड़ी bad luck और बहुत सारे government mismanagement के कारण हुआ है और इस economic mismanagement को successive government द्वारा repeat किया गया है जो कि ultimately एक twin deficit economy को जना देता है 2019 में Asian Development Bank के एक report के नोसार स्री लंका twin deficit economy का एक perfect example है twin deficit ऐसे situation को कहा जाता है जब national expenditure national income को exceed कर जाती है और tradable good और service की production भी बहुत ही inadequate होती है लेकिन मौजुदा संगट को 2019 के election campaign के दौरन और ज़्यादा हावादी गई जब राजपकसा ने tax में भारी cut-out करने का वादा किया और इस tax reform को COVID-19 pandemic सुरू होने के एक मेंस पहले लागो कर दिया गया but the move totally misfired और इस फैसले ने स्री लंकन economy के कुछ पार्ट को totally wipe out कर दिया और साती में स्री लंकन tourism industry और foreign remittances badly affected हुए because of the pandemic और credit rating agencies ने भी स्री लंका को downgrade कर दिया इसका सीधा सा मतलब है यदि किसी देशी credit rating गिरती है तो उस देश को international markets से सस्ते दर पर loan मिलना बहुत ही और स्री लंका के foreign reserve दो साल में 70% से ज़्यादा खाली हो चुके हैं और 2021 में government द्वारा chemical fertilizer को ban करने का फैसला जो कि बाद में reverse कर दिया गया देश के farming sector को badly effect किया इस economic crisis ने स्री लंकान लोगों के जीवन पूरी तरह से change कर दिया अब उनके जीवन ऐसे position में है जहां उन्हें घंटो लाइन में लगे रहने होते हैं रोज मर्रा के जीवन के बस्तुए और राशन प्राप्त करने के लिए और recent week में तो दुकानों को जबरंग बन करना पड़ा क्योंकि उनके पास refrigerator, ear conditioner और fan चलाने के लिए electricity नहीं है और यहां तक कि soldier deploy करना पड़ गया, gas station में तक कि public order maintain किया जा सके On the other hand, लोग अपने टैंकों को भड़ने के लिए इस भीशन गर्मी में लंबे-लंबे line में ख़र रहते हैं और inflation के करन सभी चीजों के दाम आसमान चूर रहे हैं जिससे आम आदमी की जीवन miserable बन गई है स्री लंका अब International Monetary Fund से financial support की मांग कर रहा है और regional power की और रुक कर रहा है ताकि उनसे भी कुछ financial help मिल सके स्री लंका ने इंडिया और चाइन से भी मदद की गुहार लगाई है हाला कि नई दिली ने पहले ही March में स्री लंका को $1 billion तक के credit line जारी कर चुकी है बट कुछ analyst का कहना है कि यह problem को और बढ़ाएगी rather than solving it आगे क्या होगा इसको लेके बहुत ही uncertainty है According to the country's central bank National consumer price inflation September में 6.2 से February में 17.5 तक लगभग 3 गुना बढ़ चुकी है और स्री लंका को इस साल $4 billion तक के loan repayment करने है Including $1 billion international sovereign bond जो की जुलाई में mature होने वाले हैं तो मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए जय हेंद जय भारत झाले हैं